नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel target CivilServices में। तो आज है 20 सितंबर और मध्य प्रदेश के डेली करंट अफेयर में आज हम 19 और 20 सितंबर से जितने भी करंट अफेयर बनेंगे तो उस पर डिस्कस करेंगे, तो लेक्चर ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक को शेयर जरूर कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो देखिए, सबसे पहले हम डेज देख लेते हैं, डेज का रिविजन कर लेते हैं। 1 सितंबर को हमने मनाया था राष्ट्रीय पोषण सप्ताह दिवस, यानी 1 सितंबर से लेकर 7 सितंबर तक के मनाया जाता है राष्ट्रीय पोषण सप्ताह दिवस। 2 सितंबर को मनाया जाता है विश्व नारियल दिवस यानी वर्ल्ड कोकोनट डे। 5 सितंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय शिक्षक दिवस। 5 अक्टूबर को क्या मनाया जाता है? विश्व शिक्षक दिवस। 8 सितंबर को क्या मनाया जाता है? विश्व साक्षरता दिवस। 9 सितंबर को मनाया जाता है हिमालय दिवस। 10 सितंबर को मनाया जाता है विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस। 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। 15 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस और हमारे भारत में इंजीनियर्स डे भी मनाया जाता है 15 सितंबर को। 16 सितंबर को मनाया जाता है विश्व ओजोन दिवस। 17 सितंबर को मनाया जाता है विश्व रोगी सुरक्षा दिवस और 18 सितंबर को विश्व बांस डे यानी वर्ल्ड बैम्बू डे मनाया जाता है 18 सितंबर को। और देखिए दोस्तों, ये है हमारा Telegram Channel, इस पर डेली 20 क्वेश्चन का क्विज होता है जिसमें 10 क्वेश्चन जो रहते हैं वो मध्य प्रदेश जीके से रहते हैं, जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे भी जा चुके हैं और एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट होते हैं। 5 क्वेश्चन मध्य प्रदेश करंट अफेयर से होते हैं और 5 क्वेश्चन नेशनल करंट अफेयर से रहते हैं। ठीक है, इस टाइप से इसका रिजल्ट निकलता है। और हमारा जो उनसाठवां क्विज हुआ था जिसको 513 लोगों ने अटेम्प्ट किया था, इसमें फर्स्ट रैंक प्रीति की रही है, सेकंड रैंक आरती की रही है और जो थर्ड रैंक है वो सलमान की रही है। ठीक है, तो दोस्तों आप भी इस क्विज में पार्टिसिपेट कर सकते हो। Telegram Channel के लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।
चलिए दोस्तों, सबसे पहले हमने जो कल करंट अफेयर पढ़े थे उसका रिवीजन कर लेते हैं, उसके बाद स्टार्ट करेंगे हम आज के करंट अफेयर। तो कल के करंट अफेयर में पहला क्वेश्चन था हमारा, उच्च शिक्षा में रामचरितमानस से जुड़े आदर्शों का अध्ययन करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो ये बन गया है हमारा प्यारा मध्य प्रदेश। तो इसका आंसर क्या हो गया था? Option number B. Next question था हमारा, मध्य प्रदेश ने टीकाकरण महाअभियान 3 में एक दिन में कितने लोगों को वैक्सीन डोज लगाकर रिकॉर्ड बनाया है? तो ये 26 लाख लोगों को वैक्सीन डोज लगाकर रिकॉर्ड बनाया है। तो इसका आंसर क्या हो गया था? Option number C. अच्छा, महाअभियान 3 कब चलाया गया था? तो ये 17 सितंबर को चलाया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिवस पर। और देखिए जो महाअभियान पहला था वो कब चला था? 21 जून को चला था। और इस महाअभियान के दिन कितने लाख लोगों को टीका लगाया गया था? तो ये 17 लाख लोगों को लगाया गया था। ठीक है, और जो दूसरा महाअभियान है वो 26 और 27 अगस्त को चलाया गया था। और इस दिन कितने लोगों को टीका लगाया गया था? 23 लाख लोगों को। और जो 17 सितंबर को चलाया गया था महाअभियान 3, इसमें 26 लाख लोगों को टीका लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने उज्ज्वला 2.0 योजना का शुभारंभ हमारे मध्य प्रदेश के किस जिले से किया है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश की संस्कारधानी जबलपुर से किया है। तो इसका आंसर क्या होगा था? Option number A. Next question था हमारा, अखिल भारतीय सिविल सेवा हॉकी प्रतियोगिता में मध्य प्रदेश वन विभाग से कितने प्रतिभागियों का चयन हुआ है? तो 7 प्र-, प्रतिभागियों का चयन हुआ है। तो इसका आंसर क्या होगा था? Option number B.
नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, हाल ही में जन कल्याण एवं सुराज अभियान किस राज्य सरकार के द्वारा चलाया गया है? तो ये हमारी मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा चलाया गया है। तो इसका आंसर क्या हो गया था? ऑप्शन नंबर सी। चलिए दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं हम आज के करंट अफेयर। तो आज के करंट अफेयर में पहला क्वेश्चन है हमारा, प्राथमिक स्वास्थ्य संस्थाओं को नेशनल क्वालिटी इंश्योरेंस मापदंड अनुसार विकसित करने पर किस राज्य को देश में रनर अप पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया है?
रन
तो ये हमारे मध्य प्रदेश को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, मध्य प्रदेश। तो देखिए प्राथमिक स्वास्थ्य संस्थाओं को नेशनल क्वालिटी इंश्योरेंस मापदंड अनुसार विकसित करने पर प्रदेश पुरस्कृत हुआ है और देश में प्रदेश को रनर अप पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया है। और जो पुरस्कार है वो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री श्री मनसुख मंडाविया ने दिया है। और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री श्री मनसुख मंडाविया ने 17 सितंबर 2021 को आयोजित वर्चुअल पुरस्कार समारोह में पुरस्कृत किया। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री श्री मनसुख मंडाविया ने विश्व रोगी सुरक्षा सप्ताह लक्ष्य कार्यक्रम में राष्ट्रीय स्तर पर मैटरनिटी ऑटो के क्वालिटी मानक की पूर्ति के आधार पर पुरस्कार दिए हैं।
लक्ष्य
और नेशनल क्वालिटी इंश्योरेंस मापदंड का उद्देश्य स्वास्थ्य संस्थाओं द्वारा दी जा रही चिकित्सीय सेवाओं की गुणवत्ता सुनिश्चित करना है और मरीजों के संतुष्टि को बढ़ाना है।
मरीज
और देखिए हमारे मध्य प्रदेश के जो स्वास्थ्य मंत्री है डॉक्टर चौधरी, तो इनके द्वारा कहा गया है कि भविष्य में क्वालिटी इंश्योरेंस मापदंड अनुरूप राज्य की अधिक से अधिक संस्थाओं को विकसित किया जाएगा। डॉक्टर पंकज शुक्ला ने बताया कि वर्तमान में मध्य प्रदेश की 16 स्वास्थ्य संस्थाएं एन क्यू ए एस मापदंड अनुसार सर्टिफाइड हो गई है और वर्चुअल पुरस्कार समारोह स्वास्थ्य संस्थाओं में वर्ष 2018-19 से वर्ष 2020-21 की अवधि में हुए प्रयासों के लिए किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस जिले के माधवेंद्र शर्मा ने national chess championship under eight का खिताब अपने नाम किया है? तो ये किस डिस्ट्रिक्ट की है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल की है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा?
तो इसका
ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। और यह है माधवेंद्र शर्मा। तो देखिए माधवेंद्र ने नेशनल चेस चैंपियनशिप अंडर एट का खिताब अपने नाम किया है और वे दूसरी बार नेशनल चैंपियंस बने हैं और उन्होंने पहली बार साल की उम्र में यह गौरव हासिल किया था।
पाँच
और साढ़े चार साल की उम्र में चेस खेलना शुरू करने वाले माधवेंद्र वेस्टर्न एशियन चैंपियनशिप में गोल्ड और सिल्वर मेडल भी जीत चुके हैं।
मार्क
और माधवेंद्र शर्मा की उम्र आठ वर्ष है और चेस बोर्ड में इनकी कमांड ऐसी है कि आंखों में पट्टी बांधकर भी किसी को हरा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश में बलिदान दिवस के रूप में कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है अठारह सितंबर को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। और ये दिवस मनाया जाता है राजा शंकर शाह एवं उनके पुत्र कुंवर रघुनाथ शाह।
को
अंग्रेजों द्वारा इनके मुंह में तोप लगाकर इनको मार दिया गया था, तो इन्हीं की याद में मनाया जाता है बलिदान दिवस। तो देखिए दोस्तों, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि पराक्रमी राजा शंकर शाह एवं कुंवर रघुनाथ शाह ने अपनी मातृभूमि, अपने धर्म, अपने राज्य की रक्षा के लिए और भारत माता की परतंत्रता की जंजीरों को काटने के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर किया है।
और हम उन सभी वीरों की पूजा करते हैं जिन्होंने मातृभूमि के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर किया है। और ऐसे जनजातीय नायकों को समर्पित भव्य स्मारक का निर्माण कराया जाएगा। और दोस्तों ये स्मारक कहाँ पर बनाया जा रहा है? जबलपुर में बनाया जा रहा है और इसकी लागत लगभग पाँच करोड़ रुपए आएगी। और देखिए हर साल 18 सितंबर को बलिदान दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश में जनजातीय बहुल विकासखंडों में राशन आपके द्वार योजना कब से शुरू होगी? तो ये होगी एक नवंबर को। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। और देखिए एक नवंबर को हमारे मध्य प्रदेश का स्थापना दिवस भी मनाया जाता है, तो एक नवंबर से होगी राशन आपके द्वार व्यवस्था। तो देखिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने जिले के जनजातीय बहुल विकासखंडों में एक नवंबर मध्य प्रदेश स्थापना दिवस से राशन आपके द्वार व्यवस्था प्रारंभ की बात कही है। और उन्होंने कहा कि हमारे मध्य प्रदेश में एक नवंबर से जनजातीय बहुल विकासखंडों में घर घर राशन का वितरण किया जाएगा। और मध्य प्रदेश के 89 जनजातीय बहुल विकासखंडों में अब किसी भी जनजातीय भाई बहन को राशन लेने के लिए दुकान के चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा और उनके अधिकार का राशन सरकार उनके घर पर भिजवाएगी। और देखिए गांव-गांव तक राशन पहुंचाने के लिए एक नई योजना प्रारंभ करने जा रहे हैं। और देखिए इसका लाभ जनजातीय विकासखंडों के 7,500 से अधिक गांव में रहने वाले तेईस लाख अस्सी हजार परिवारों को मिलेगा और इन परिवारों तक राशन की सामग्री वाहनों से पहुंचाई जाएगी। और देखिए ये जो वाहन भी यूज होगा ये उसी गांव का होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश को फाइलेरिया से मुक्त करने के लिए किस जिले में मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन अभियान चलाया जाएगा? तो ये दतिया डिस्ट्रिक्ट और छतरपुर डिस्ट्रिक्ट दोनों में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए मध्य प्रदेश को फाइलेरिया से मुक्त करने के लिए फाइलेरिया प्रभावित जिले कौन कौन से हैं? ये दतिया और छतरपुर जिले में मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन अभियान संचालित किया जा रहा है। और देखिए जो फाइलेरिया अभियान के नोडल अधिकारी है हिमांशु जायसवाल, तो इन्होंने बताया है कि दतिया जिले में अभियान 20 सितंबर से और छतरपुर जिले में अभियान 27 सितंबर से शुरू होगा और मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन अभियान में फाइलेरिया निरोधक दवा दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस जिले के डॉक्टर एन गणेश को रिसर्च एक्सलेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये किस डिस्ट्रिक्ट है दोस्तों? ये हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल की है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए बेंगलोर में annual I N S C function में भोपाल के जवाहरलाल नेहरू कैंसर अस्पताल के साइंटिस्ट डॉक्टर एन गणेश को रिसर्च एक्सीलेंस अवार्ड दिया गया है। और यह अवार्ड कैंसर के इलाज को लेकर एवोकेडो फल और उसकी पत्तियों पर स्पेशल रिसर्च के लिए मिला है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किस जिले की लेखिका डॉक्टर सुधा चौहान? देखिए सुधा चौहान जो हमारे देश की सुप्रसिद्ध कवित्री और लेखिका थी सुभद्रा कुमारी चौहान जी, तो इनकी ही पुत्री है ये, ठीक है। तो इनको हिंदी में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए सम्मानित किया गया है। तो ये किस जिले से है? ये इंदौर डिस्ट्रिक्ट से है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। और देखिए दोस्तों सुभद्रा कुमारी चौहान जी का जन्म जो है वो प्रयागराज में हुआ था, पहले इसे इलाहाबाद कहते थे।
और इनकी जो मृत्यु है कहाँ पर हुई थी? हमारे मध्य प्रदेश के सिवनी डिस्ट्रिक्ट में हुई थी, ठीक है। मध्य प्रदेश भाषा प्रचार प्रसार समिति ने इंदौर की लेखिका डॉक्टर सुधा चौहान को भोपाल में सम्मान पत्र और पुरस्कार राशि से सम्मानित किया है। और यह सम्मान उन्हें हिंदी के लिए उत्कृष्ट कार्य करने, प्रचार प्रसार करने और हिंदी की तेरह पुस्तकें लिखने पर दिया गया है। और पूर्व सांसद रघुनंदन शर्मा, संस्कृति मंत्री उषा ठाकुर और मध्य प्रदेश भाषा प्रचार प्रसार समिति के निदेशक जवाहर कानेटकर ने उन्हें सम्मानित किया है। और देखिए दोस्तों, कल का हमारा क्वेश्चन था विंध्याचल श्रेणी में सबसे ऊंची चोटी है, तो वो कौन सी है? वो है गुडविल चोटी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। और ये कहाँ पर है? ये हमारे मध्य प्रदेश के दमोह डिस्ट्रिक्ट में है। तो देखिए कल का जो आंसर था सभी लोगों ने बहुत अच्छा किया है और जो सबसे अच्छा आंसर किया है शीतल और हरीश दोनों ने बहुत अच्छा आंसर किया है। तो देखिए इनके द्वारा बताया गया है कि विंध्याचल पर्वत श्रेणी भारत के पश्चिमी मध्य भाग में स्थित प्राचीन गोलाकार पर्वतों की श्रृंखला है जो भारत को दक्षिण तथा उत्तर भागों में विभाजित करती है। और विंध्याचल पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? गुडविल है। इसकी ऊंचाई कितनी है? सात सौ बावन मीटर है। और ये किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो दमोह डिस्ट्रिक्ट में है। और देखिए विंध्याचल पर्वत से निकलने वाली नदियां कौन-कौन सी है? चंबल नदी, सिंध नदी, बेतवा नदी और केन नदी। और देखिए दोस्तों आज के लिए आपका क्वेश्चन है गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? 2017 में पूछा गया था। तो इस हिसाब से अभी प्रेजेंट में आपको बताना है कि गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है, ठीक है। और आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.